हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग सीखेंगे इफ और इफ के ऐसे तीन अलग फंक्शंस जो बहुत ही उपयोगी हैं एक्सेल यूजर्स के लिए। एक तो बहुत कॉमन फंक्शन है इफ, दूसरा फंक्शन है इफ एरर, तीसरा है ifna और चौथा है इफ एस। तो चलिए बढ़ते हैं अपने इस वीडियो के टॉपिक के ऊपर। देखिए, यहाँ पे सबसे पहला जो मैंने टॉपिक डिस्कस यहाँ पे कर किया है वो मैंने if function को लेके किया है, जिसका सिंटैक्स मैंने ऊपर में लिख दिया कि इफ में आप सबसे पहले एक कंडीशन डालते हैं, जिस कंडीशन के सही होने पे आपको जो भी काम करना है वो आपका पहला एक्सप्रेशन होता है, जैसा कि यहाँ पे मैंने लिख दिया है। और उसके बाद फिर उसके कंडीशन के फॉल्स होने पे आपको जो काम करना है वो आपका दूसरा एक्सप्रेशन होता है, एंड सो ऑन। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है कि यहाँ पे मैंने अलग अलग मंथ रखे हैं। फिलहाल तो मैंने यहाँ जनवरी टू जुलाई सात अलग अलग महीने रखे हैं और हर महीने का जो सेल्स का टारगेट है उसका अमाउंट मैंने यहाँ रख दिया और जो एक्चुअल सेल्स यहाँ पे हो, हो रहा है वो मैंने यहाँ पे रख दिया। तो जो एक्चुअल सेल होगा वो टारगेट से ज़्यादा भी हो सकता है और टारगेट से कम भी हो सकता है। अब यहाँ पे आपको कुछ ऐसा फार्मूला लिखना है कि अगर आपका जो एक्चुअल सेल है वो टारगेट से अगर अधिक हो तो मैसेज आए। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, जिस जिस सेल में एक्चुअल सेल, जिस भी रो में सेल्स टारगेट से ज्यादा है वहां टारगेट अचीव्ड आ रहा है और बाकियों में टारगेट नॉट अचीव्ड आ रहा है। तो मैंने ऐसा किया कैसे, तो चलिए आज इसको देखते हैं कि मैंने ऐसे कैसे किया। देखिए, मैंने एक सेल में लिखा, बहुत ही सिंपल फार्मूला मैंने यूज किया कि अगर इक्वल्स इफ, अगर एक्चुअल सेल जो कि यहां पे रखा हुआ है सी के थ्री में, अगर इसका वैल्यू ज्यादा हो बी के थ्री से, तो इसका मतलब ये हुआ कि टारगेट आपने अचीव कर लिया, तो आप मैसेज दे दे रहे हैं टारगेट अचीव्ड। अदरवाइज आप यहां पे मैसेज दे रहे हैं टारगेट नॉट अचीव्ड। बहुत ही एक सिंपल फार्मूला आपने यूज किया और जैसे ही आपने इस फार्मूला को लिख के इंटर प्रेस किया तो देखिए यहाँ पे चूंकि एक्चुअल सेल 56,000 है, छप्पन हजार है, जो कि टारगेट सेल से 6,000 ज्यादा है, चूंकि टारगेट सेल 50,000 है, 50,000 है, तो यहाँ पे ये टारगेट अचीव आ गया। अब इसको आपने कॉपी पेस्ट कर लिया तो फार्मूला के हिसाब से जहां जहां पे एक्चुअल सेल का जो अमाउंट है वो टारगेट सेल से ज्यादा है वहां वहां पर टारगेट अचीव्ड आ गया, बाकियों में टारगेट नॉट अचीव्ड आ गया। तो ये हमने ये जो फॉर्मूला यहाँ पे हमने यूज किया वो हमने यूज किया आपका इफ, ये जो पहला वाला हम, हम लोगों ने यहाँ पे लिस्ट में बनाया था। अब देखिए दूसरा जो फॉर्मूला है वो इफ का ही एक अलग फॉर्म है IfError. देखिए यहाँ पे आप बहुत ही छोटी सी चीज है, अगर आप यहाँ पे लिखते हैं, जैसे आप आपने दो वैल्यू लिया, वैल्यू वन एक कॉलम में आपने लिया, वैल्यू टू आपने दूसरे कॉलम में लिया, ओके। अब आपको डिवीजन ऑपरेशन परफॉर्म करना है, जैसा कि मैंने किया है वैल्यू वन बाई वैल्यू टू। तो अगर आप सिंपली यहां पे लिखते हैं इक्वल्स, आपका वैल्यू वन कहाँ है भाई, तो यहाँ ए थ्री में है, तो आप लिखते हैं A three by value two इसके लिए कहाँ पे है, तो बी थ्री में। अगर आप ऐसा लिख के इंटर प्रेस करते हैं तो देखिए यहाँ पे आपका जो रिजल्ट है वो आ गया। लेकिन आप जैसे ही इसको कॉपी करेंगे नीचे के तरफ, तो वैसे सारे सेल्स में जहां पे वैल्यू टू जीरो है वहां पे एरर मैसेज आ जाएगा हैज डिव बाई जीरो। अगर आप यहाँ पे भी जीरो डाल देते हैं, देखिए मैं मॉडिफाई कर दे रहा हूं, तो यहाँ पे भी जीरो आ रहा है। लेकिन मैंने आखिर यहाँ पे क्या यूज किया कि एरर मैसेज जहां नॉर्मल वे में आता है वहां पे एक मैसेज आ रहा है कि देयर इज समथिंग रॉन्ग। तो ऐसा करने के लिए, ये तो मैंने आपको बता दिया कि ऐसे क्या नॉर्मली क्या आएगा और मैंने क्या कर रखा है। तो ऐसा करने के लिए आपके पास एक्सेल में फंक्शन है IfError, जो कि अपने आप में दो पैरामीटर को लेता है। पहला पैरामीटर इसका एक्सप्रेशन है जो आपको काम करना है, और उसके बाद अगर उस एक्सप्रेशन के एग्जीक्यूशन से कोई एरर आता है तो आपको ये वैल्यू जो कि दूसरा पैरामीटर है वो देना है। तो मैंने कैसे किया, आइए इस चीज को पहले जो फार्मूला मैंने लिखा उसको डिलीट करके सीखते हैं। मैंने यहां लिखा IfError, कौन से कौन से एक्सप्रेशन में एरर हो, तो अगर आप A3 के वैल्यू को B3 से डिवाइड करते हैं, अगर सब कुछ ओके है, ओके रिजल्ट दे दो, अदरवाइज आप यहां पे मैसेज दे सकते हैं कि there is something wrong, okay. चूंकि टेक्स्ट है तो आप डबल कोटेशन में देंगे, और जैसे ही आप ब्रैकेट बंद करके इंटर प्रेस करेंगे तो देखिए अगर रिजल्ट आ गया तब तो ठीक है, अदरवाइज आप देखेंगे कि जहां जहां सेकेंड वैल्यू जीरो है वहां वहां पे एरर मैसेज ना आके आपका दिया हुआ मैसेज आ गया। अभी अगर यहां पे आप सपोज इसको आप हंड्रेड कर देते हैं और यहां पे अगर आप इसको सपोज आप 18 कर देते हैं तो देखिए डिवीजन हर जगह पॉसिबल है, तो कहीं पे भी आपका दिया हुआ एरर मैसेज नहीं है। लेकिन मैं चलिए यहाँ पे जीरो कर देता हूं, तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कि देयर इज समथिंग रॉन्ग नाम का मैसेज आ गया। तो ये हमारा दूसरा फॉर्मूला हो गया इफ के बाद का IfError. अब चलिए बढ़ते हैं अपने तीसरे फॉर्मूला के ऊपर, if N A, if not available. देखिए यहां पे मैंने क्या किया है कि मैंने यहां पे अलग अलग मंथ रखे हैं, जनवरी टू जुलाई, यहां पे सेल्स का जो टारगेट मिला वो रखा और यहां पे जो एक्चुअल सेल हुआ वो रखा। अब यहां पे मैंने एक कॉलम में जून रखा है, जबकि यहाँ दूसरे कॉलम में जो आपका एक्चुअल सेल्स है वो आप मैंने रखा है। आप अगर चाहें तो इसको एक्चुअल सेल्स ऐसा भी लिख सकते हैं या सेल्स भी लिख सकते थे। अब यहाँ पे अगर आप जनवरी लिखते हैं तो देखिए जनवरी का सेल 56,000 है, ये यहाँ पे आ गया। अगर आप यहाँ पे सपोज जून लिखते हैं तो यहाँ देखिए जून का सेल क्या है भाई 48,000। आप जैसे ही इंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे 48,000 आ गया। लेकिन आखिर यहाँ पे सपोज कि मैंने यहाँ पे अगर मुझे लिखना है सपोज दिसंबर, तो क्या आपके इस लिस्ट में जो जो आपने यहाँ पे महीने सेल्स टारगेट एक्चुअल सेल्स का जो लिस्ट बनाया, क्या इसमें दिसंबर है? तो यहाँ पे देखिए आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे जनवरी टू जुलाई है, दिसंबर तो है नहीं। लेकिन अगर मैं ऐसा करता हूं तो यहाँ पे मैसेज आता है the value is not found in the list. यहाँ पे भी आपका अपना मैसेज आ रहा है। तो इसके लिए मैंने इस्तेमाल किया है if N A, लेकिन if N A को मैंने इस्तेमाल किया है देखिए Vlookup में। अगर सपोज मैं यहाँ पे आप लोगों को Vlookup का भी इस्तेमाल करके बता देता हूं, इस फार्मूला को मैं डिलीट करता हूं। अगर नॉर्मल वे में आप लिखते हैं इक्वल्स Vlookup, आपको कौन सा वैल्यू ढूंढना है, तो यहां ई के थ्री में जो भी मंथ का नाम है आपको उसको ढूंढना है। ओके, कहां ढूंढना है? लुकअप वैल्यू का जो सेकेंड पैरामीटर है वो एरे लिस्ट होता है, तो आपको ढूंढना है यहां से यहां तक। फिलहाल ये जो रेंज है वो आपका ए थ्री से सी के नाइन तक है। आपको क्या लेके आना है भाई, तो एक्चुअल सेल्स जो कि इस लिस्ट के हिसाब से तीसरे कॉलम में आता है। आपने ऐसा लिख दिया तो आप देखेंगे कि अगर आप कोई वैसा मंथ डालते हैं जो लिस्ट में अवेलेबल है तो उसका तो वो कॉलम का वैल्यू उठ के चला आ रहा है एक्चुअल सेल्स वाला। लेकिन जब आप यहाँ पे कोई वैसा कॉलम डालते हैं जो लिस्ट में अवेलेबल नहीं है तो यहाँ पे एरर आता है हैज एन ए, जो अपने आप में इस बात को बताता है कि आपके लिस्ट में जो आपने वैल्यू दिया, यहाँ पे फिलहाल नवंबर है, वो अवेलेबल नहीं है। लेकिन आप चाहते हैं कि यहाँ पे आपका खुद का मैसेज आए, तो आपको क्या करना है, Vlookup के साथ if N A का इस्तेमाल करना है। If N A function क्या करता है कि दिए गए एक्सप्रेशन को चेक करता है, अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा, वो उस एक्सप्रेशन के हिसाब से, उस फंक्शन के हिसाब से अगर वैल्यू मिल गया तब तो ये कुछ नहीं करता है। लेकिन अगर स्पेशली हैज एन ए नाम का एरर आता है तो ये जो भी आप मैसेज देंगे उसको डिस्प्ले कर देता है। तो चलिए मैं छोटा सा इसमें फेरबदल करता हूं। यहां पे मैं लिखता हूं if N A, और उसके बाद अगर ये वैल्यू मिल जाए तब तो ठीक है, अदरवाइज आप लिख दीजिए the value is not in the list. आप ऐसा एक मैसेज दे दीजिए और ब्रैकेट आपने if N A का बंद किया। अब आप जैसे इंटर करते हैं, देखिए अभी नवंबर चूंकि इस लिस्ट में नहीं है तो हैज एन ए के जगह पर आपका दिया गया मैसेज आ रहा है। अगर आप सपोज आप अप्रैल महीना डालते हैं जो कि ऑलरेडी अवेलेबल है तो उसका सेल्स आ जा रहा है, है ना। A U G U S T आप अगस्त डालते हैं, देखिए यहाँ पे the value is not in the list आ रहा है। तो इस तरह से आपने अभी तक सीखा एक नॉर्मल if, उसके बाद आपने सीखा IfError फंक्शन, उसके बाद आपने सीखा IfNA. और मैं अपने इस वीडियो में हर फंक्शन का यहाँ ऊपर में सिंटैक्स भी मैंने लिख दिया है, आप लोग नोट डाउन कर लेंगे ताकि फ्यूचर में आप लोगों को आसानी हो। अब देखिए एक नया फंक्शन आया है IFS, if S. यहाँ पे मैंने लिख दिया IFS का सिंटैक्स। लॉजिकल टेक्स्ट वन पहला पैरामीटर है, अगर ये लॉजिकल टेक्स्ट टेस्ट जो है वो सही होता है तो ये आपका पहला वैल्यू एग्जीक्यूट होगा, नहीं तो फिर आप लॉजिकल टेस्ट कीजिए, उसके हिसाब से फिर ट्रू होगा तो फिर एग्जीक्यूट होगा एंड सो ऑन। तो यहां पे मैंने क्या किया है कि 12 अलग अलग नंबर के हिसाब से मंथ को फ्रॉम जनवरी टू दिसंबर यहां पर लिख रखा है। अब आप यहां पे फॉर्मूला मैंने लगाया है, आप देखेंगे कि यहां पे अगर मैं लिखता हूं फोर तो यहां पे फोर का जो भी फॉर्मूला, जो भी मंथ है वो आपका आ जाएगा। अगर आप यहां पे लिखते हैं टेन, इसी कॉलम में जहां पे आपने फोर लिखा है उसी सेल में आप टेन लिखते हैं तो आप देखेंगे कि यहां पे टेन के हिसाब से एक वैल्यू आ गया। तो आखिर मैंने ऐसा क्या कैसे किया, तो देखिए आइए सीखते हैं। मैंने यहां पे फॉर्मूला लगाया IFS, अगर ये वाला वैल्यू जो मैं नंबर डाल रहा हूं that is equal to this value then display this value, otherwise if value on this cell is equal to value on this cell then display this cell, value of this cell. उसी तरह से अगर इस सेल का वैल्यू इक्वल हो इस सेल के तो डिस्प्ले करो ये वाला सेल का वैल्यू, नहीं तो अगर इस सेल का वैल्यू इक्वल हो इस सेल के वैल्यू के तो डिस्प्ले करो ये वाला सेल का वैल्यू, नहीं तो अगर इस सेल का वैल्यू इक्वल हो इस सेल के वैल्यू से तो डिस्प्ले करो इस सेल का वैल्यू, नहीं तो अगर इस सेल का वैल्यू इक्वल हो इस सेल के वैल्यूज के, तो डिस्प्ले करो इस सेल का वैल्यू एंड सो ऑन। आपको लिखते चले जाना है, आप देखेंगे थोड़ा सा लंबा हो जाएगा लिस्ट के हिसाब से तो, लेकिन आप पाएंगे कि इस फॉर्मूला का यूज करके आप ऐसा कुछ काम कर सकते हैं। चलिए अब आज के अपने एक बोनस पॉइंट के ऊपर चलते हैं। इसी if S को के फंक्शन के बिना हम लोग कैसे आखिर मंथ निकाल सकते हैं, तो चलिए उसके लिए हम लोग यहाँ पे कहीं पे एक फॉर्मूला लिखते हैं। सपोज मैंने यहाँ पे कोई एक मंथ लिख दिया, अब मैं चाहता हूं कि if S जैसे निकाल रहा था वैसे यहाँ पे मंथ निकले। तो मैं बहुत ही सिंपल तरीका, बहुत लास्ट तक बने रहेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। If S function के थ्रू थोड़ा सा लंबा कोड हो जाता है, लेकिन मैं इसको देखिए कैसे कर रहा हूं। मैं यहां लिखता हूं इक्वल्स Vlookup, बहुत ध्यान से देखेंगे, यहां पे मुझे ढूंढना है इस सेल का वैल्यू जो कि आपका क्या है भाई D6 है। अगर इस सेल को वैल्यू, इस सेल के वैल्यू को मैं ढूंढना चाहता हूं यहां से, ये मेरा लिस्ट है जो मैंने if S से काम किया, मैं इसको Vlookup से करके दिखाता हूं। तो यहां पे ठीक है, आप ढूंढो, ये मेरा टेबल एरे है, और आप दूसरे कॉलम का वैल्यू ले आओ जो कि मंथ है, और उसके बाद मैं यहां पे फॉल्स दे दे रहा हूं। जिन लोगों को भी Vlookup को शुरू से सीखना है तो डिस्क्रिप्शन में एक्सेल वीडियोस का लिंक दिया हुआ है, वहां से जाके VLOOKUP, lookup, H lookup and other functions के ऊपर बहुत सारी वीडियोस है, उसको आप लोग देख लेंगे, ताकि वहां पे बहुत एक्सप्लेन करके मैंने Vlookup, H lookup को बताया है ताकि उसका कॉन्सेप्ट क्लियर हो। लेकिन यहाँ पे भी आप समझ सकते हैं मैंने क्या किया, मैंने D6 के वैल्यू को ढूंढा अपने इस लिस्ट में जो कि A के थ्री से B के फोर्टीन तक है, और दूसरे कॉलम के वैल्यू को चूंकि मुझे मंथ उठाना है मैंने उठा लिया। ये भी तो आपका वही काम कर रहा है जो if S से आ रहा है। देखिए, तो आप चाहें तो if S का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आप चाहें अगर तो Vlookup का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो आपके ऊपर है आप कैसे इस्तेमाल करना चाहते हैं। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए सबसे पहले आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। और जो लोग हमारे चैनल से नए नए जुड़े हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन को प्रेस कर लें, ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। Thanks, thanks a lot.